नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल फिटनेस मेंटर में तो आज हम चर्चा करेंगे जियोती केंदर पर, जियोती केंदर के ध्यान पर जियोती केंदर क्या है, यहाँ पर ध्यान कैसे किया जाता है, तो आईए स्टार्ट करते हैं एक ऐसे स्थान का चुनाव करें जहां पर शान्ती हो, एक आसन रख लें अपने नीचे या एक चटाई रख लें या एक चादर बिछा लें जिस पर आप बैठ जाएं अपनी सुविधा के अनुसार आप बैठें, सुख आसन में बैठ सकते हैं दोनों बैरों को क्रोस कर लें, आलति-पालती मार कर बैठ जाएं, दोनों हाथों को खुटने पर रख दें, कमर गर्दन सीधी अगर कमर सीधी करने में दूरी परिशानी है तो आप सहरा लेकर बैठ जाएं, अपनी कमर के पीछे एक तक्या लगा लें सीधे बैठने के बाद, कमर कर दन सीधी होने के बाद, आखों को कुमलता से बंद करते और मेरी बातों को ध्यान से सुने आखें बंद करने पर अपने ध्यान को लगाएं अपने मस्तिश्क के बिल्कुल सेंटर पर जियोती केदर पर हमारे दोनों आईब्रो के सेंटर पर जहां पर मताई बहने तिलक लगाती हैं बिंदी लगाती हैं आप सब तिलक लगाते हैं वहां पर ध्यान लगाएं जो भी विचार आ रहे हो जा रहे हो उन्हें रोकने का प्रयास ना करे शुरुआत में बहुत से विचार आएंगे उनको आने दे दीरे दीरे ये विचार स्वें ही आने बंद हो जाएंगे शरीर को जादा हिलाएं डूलाएं नहीं, स्थिर सीधे बैटने का प्रयास करें आँखें को मलता से बंद रखें ध्यान करें अपनी श्वासों पर अपनी प्रती एक आने जाने वाली श्वास पर ध्यान लगाएं मन की आँखों से देखें अपने मस्तिश्ख के सेंटर पर अपने ऐबरों के सेंटर पर देखें ध्यान लगाएं वहाँ पर ध्यान करें श्वेतरंग का श्वेतरंग के प्रकाश का श्वेत रंग का प्रकाश चंद्रमा के भाती श्वेत रंग शीतल शान्ती पूम भाई चारे का प्रतीक प्रसन्यता का प्रतीक श्वेत रंग उश्वेत रंग का श्वास भरे और श्वेत रंग के श्वास को बाहर निकाले अपने आने जाने वाने श्वास पर नजर बनाई रखे अपने श्वासों को अनुशासित करे आपकी आज्या के बिने कोई भी श्वास शरीर से बाहर नहीं आपकी आज्या के बिने कोई भी श्वास शरीर के बीतर नहीं कल्बना करें आपके शरीर के चारो और श्वेत रंग का प्रकाश फैला हुआ है श्वेतरंग के प्रमानु प्रत्येक श्वास के साथ शरीर के बीतर जा रही है कल्बना करें, अनुभव करें, महसूस करें उश्वेतरंग के प्रकाश को बंद आखों से उश्वेतरंग के प्रकाश को देखें, वहाँ पर दिहान लगाई प्रत्येक श्वास के साथ श्वेत रंग के प्रमानु शरीर के भीतर और प्रत्येक श्वेत रंग के प्रमानु शरीर के बाहर श्वेत रंग का प्रकाश मेरे शरीर के चारो और फैला हुआ है मेरे साथ साथ अपने मन ही मन दोहराए श्वेत रंग का प्रकाश मेरे शरीर के चारो और फैला हुआ है श्वेत रंग का प्रकाश मेरे शरीर के चारो और फैला हुआ है दीरे दीरे तीन श्वासों के साथ इस ध्यान को संपन्द करें, खुब गहरा लंबा श्वास भरें और गहरा लंबा श्वास बाहर निखालें इसी के साथ तीन बार उच्छ ध्वनी के साथ ओम का जाप करेंगे कोशिश करें, कंट से अवाज ना निकले, मन से उच्चारण करें श्वास भरे दोनों हतेलियों को आपस में रब करें, रगणे दोनों हतेलियों को अपने मुख पर रखें, अपनी आखों को ढखें, अपनी आखों की पलगों को नहतेलियों के अंदर चपकाएं आखें को मलता से बंद रहने दे, फिर से एक बार अपने हतेलियों को आपस में रख करें अपने चेहरे पर रखें, बलकों को चपकाएं, हलके हाथ से उंगलियों को आखों पर सहराते हुए हाथों को नीचे रखतें इसी प्रकार आप इस ध्यान को रोज कुछ देर के लिए जरूर करें शुरुआती में आपको थोड़ी मश्किल जरूर आएगी, लेकिन जैसे जैसे आप इसका भ्यास करेंगे वैसे वैसे ये आपके लिए आसान होता चला जाएगा आशा करती हूँ, आपको ये पसंद आया होगा तो किर्प्या करके कमेंट जरूर करिएगा कि आपको श्वेत्रंग का प्रकाश जियुती केंदर पर दिखा या दिखना स्टार्ट हुआ या नहीं धन्यवाद करके का प्रका हुआती अ सब्स्पOOO